नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे बनाएंगे आप जीरो पैसे में टाइल कटर मशीन। हाँ मेरे दोस्तों, देख लीजिएगा, मैं यहाँ पे टाइल कटिंग कर रहा था और एक टाइल कटिंग करने में एक डाई खराब हो जाता है, तो मैं खुद से टाइल कटिंग करने के लिए एक डाई बनाया हूं कि जो जीरो पैसे में बनता है। मेरे दोस्त, तो पहले देख लीजिएगा जो मैं डाई खरीद करके लाया था, देख लीजिए ये 50 से 60 रुपए में मिलता है, मगर इसे लाने के बाद एक ही टाइल कटिंग करने में इसका जो नोक होता है, देख लीजिए, इसका देख लीजिए जो वो होता है नोक पूरा ख़राब हो गया है। यानी कि जब भी मैं टाइल कटिंग करता हूँ अच्छे से नहीं कटिंग होता है, टूट जाता है। देख लीजिएगा सामने आपके रखा हुआ है, टूट जाता है। मैं अभी कटिंग करके आपको दिखा देता हूं कि इस डाई से जब कटिंग करूंगा तो अच्छे से कटिंग नहीं होगा और जो मैं डाई बना रहा हूं वो डाई एकदम नंबर एक चलेगा। तो चलिए मैं पहले आपको इस कटर से कटिंग करके आपको दिखा देता हूं। तो देख लीजिएगा, यहाँ पे देख लीजिएगा जो मैं मार्केट से डाई खरीद करके लाया था कटर यहाँ पे सामने रखा हुआ है। तो इसी कटर से मैं यहाँ पे इस टाइल को कटिंग करके देखता हूँ और इसके बाद में फिर मैं कटर बना करके और आपको दिखाऊंगा जो जीरो पैसे में कटर बनता है। तो देख लीजिएगा, यहाँ पे देख लीजिए इस कटर से मैं कटिंग कर रहा हूँ। कटिंग करने के बाद, मार्का लगाने के बाद यहाँ पे जब तोड़ रहा हूँ, देख लीजिएगा, देख लीजिए जहाँ पे मैं मार्का लगाया था वहाँ पे नहीं बिल्कुल कटिंग हुआ, दूसरे जगह टूट गया है। इसी तरीके से टूट टूट के सब मेरा टाइल बर्बाद हो रहा है। तो मैं अपना खुद जीरो पैसे में बनाया हूँ मेरे दोस्त कटर मशीन। तो देख लीजिएगा क्या क्या पार्ट का ज़रूरत पड़ता है। देख लीजिए मैं सिलाई मशीन रिपेयरिंग के दुकान से कुछ पार्ट लिया हूँ जो सिलाई मशीन का पार्ट है और उसी पार्ट से यानी कि रिजेक्ट पार्ट से मैं बनाया हूँ मेरे दोस्त, और अच्छे से कटर हो रहा। तो चलिए देखता हूँ, देख लीजिएगा मैं कौन कौन सा पार्ट लिया हूँ। यहाँ पे देख लीजिएगा एक सुई राड है, देख लीजिएगा यहाँ पे जो सिलाई मशीन का सुई राड है ये रिजेक्ट है। और इसके बाद और क्या लेना होगा हम देखते हैं, इसमें ढूंढते हैं कि और क्या हमारे काम का चीज़ है इस रिजेक्ट में। जो रिजेक्ट ये भंगार रखा हुआ है, देख लीजिए यहाँ पे एक चुटकी है जो ये भंगार में ही रखा हुआ है, ये भी रिजेक्ट है, सिलाई मशीन में नहीं चलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे ये चुटकी है और ये चुटकी के साथ साथ और क्या हमें लेना होगा इसमें देखते रहिएगा। इस चीज़ को आप कहीं भी लेने जाएंगे किसी भी दुकान से तो आपका एक भी रुपया नहीं लगेगा। देख लीजिए ये रिजेक्ट सुई भी है। तो इसके मदद से हम कैसे बनाएंगे टाइल कटर, चलिए देखते हैं। तो देखते रहिएगा मेरे दोस्त, यहाँ पे देख लीजिए जो चुटकी है इसे हम क्या करेंगे, इसमें लगाएंगे और इसके बाद सुई लगाएंगे और सुई इसे हमें तोड़ना पड़ेगा, इसको बनाना पड़ेगा हमें। कटर कैसे काम करेगा पूरा वीडियो आप देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। देख लीजिए अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, सुई लगा लेते हैं यहाँ पे इस तरीके से।
देख लीजिएगा, यहाँ पे सुई लगा लिए हैं और इसके बाद इसे हम अच्छी तरीके से टाइट कर देंगे। यहाँ से देख लीजिए। और हमें क्या करना है, चाहे टूटी सुई हो या नई सुई हो या तोड़ना पड़ेगा या रिजेक्ट सुई हो, अगर टूटा नहीं है तो उसे तोड़ना पड़ेगा। देख लीजिए मैं तोड़ दिया हूँ। और इसके बाद में ऐसे किसी भी पत्थर पे आपको घिस करके इसमें नोक बना लेना है। देख लीजिएगा यहाँ पे इस तरीके से घिस करके आपको नोक बनाना है। तो इस तरीके से घिसने के बाद नोक जब बन जाएगा, देख लीजिए अब ये जो हमारा कटर है, देख लीजिए टाइल कटर बिल्कुल रेडी हो चुका है बन करके, जीरो पैसे में, एक भी रुपया नहीं लगा है। तो चलिए अब इसी से हम कटिंग करके आपको दिखाते हैं कि टाइल कटिंग कैसे होता है। तो देख लीजिए यहाँ पे मैं मार्का लगाने जा रहा हूँ, देखते रहिएगा। यहाँ पे इस तरीके से आपको नापना पड़ेगा, मतलब जो साइज आपका हो उस साइज के नापने के बाद में फिर मैं आपको कटिंग करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देख लीजिएगा कैसे काम कर रहा है, आप पूरा वीडियो देखते रहिएगा दोस्त। अच्छा लगेगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा मेरे दोस्त, क्योंकि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मैं लाता रहता हूं।
इस टाइल को काट के तो मैं
दिखा ही दिया हूं। चलिए मैं दूसरा टाइल काट के दिखा देता हूं आपको कि इससे आपको यकीन भी हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा। देख लीजिए, अब का आपको कभी भी अगर ज़रूरत पड़ेगा तो इसी तरीके से आप टाइल कटर बना लीजिएगा और आपको एक भी रुपया नहीं खर्च करना पड़ेगा, आपका बहुत ही अच्छे से काम करेगा टाइल कटर। तो देख लीजिएगा यहाँ पे मैं दूसरा टाइल काटने जा रहा हूँ, काट दिया हूँ। और इसके बाद अब इसे कैसे तोड़ना है देख लीजिए, यहाँ से इस तरीके इस तरीके से दबा करके और यहाँ से इस तरीके से तोड़िएगा। देखिएगा कितना गजब का टूट गया है, देख सकते हैं आप कितना गजब का, कितना एकदम फिनिशिंग से टूट गया है। इसी तरीके से आप मेरे दोस्त कटर बना करके और अपना टाइल कटिंग करते रहिएगा। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।